Hello friends, good evening and नमस्कार। एक बार फिर से हाजिर हूं दोस्तों आप लोगों के लिए लेकर Rajasthan का आज का current affair. दोस्तों अगर आप लोगों को मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें, सो आप लोगों को मैं और अच्छा सा कंटेंट दे पाऊँ। दोस्तों दोस्तों सीधे चलते हैं आज के current affair पे बात करने के लिए। आज का पहला क्वेश्चन जो दोस्तों है वो सीधा सा है, सिंपल क्वेश्चन है, ज़्यादा वो नहीं है। खादी ग्रामोद्योग प्रदर्शनी आपके यहाँ पे कब? 20 से 29 जनवरी 2023 में। कहाँ पे लगी? अजमेर में लगी। कौन लगवाता है ये? ये आपके खादी ग्रामोद्योग जो संस्थान है वो लगाता है दोस्तों। आपके यहाँ पे खादी ग्रामोद्योग संस्थान कब बना था? खादी ग्रामोद्योग संस्थान की स्थापना हुई थी तो वो आपके 1955 में हुई थी। कब हुई थी? 1955 में आपके यहाँ पे खादी ग्रामोद्योग संस्थान की स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? तो इसका हेडक्वार्टर है जयपुर में। कहाँ पे दोस्तों? जयपुर में दोस्तों। और वर्तमान में इसके अध्यक्ष कौन है? ब्रजकिशोर शर्मा जी। कौन? ब्रजकिशोर शर्मा जी दोस्तों। चलिए अगले टॉपिक पे बढ़ते हैं। तो अगला दोस्तों आपके यहाँ पे मिशन, मिशन है दोस्तों ये, ठीक है, मिशन 392, मिशन 392 चल रहा है। कब स्टार्ट हुआ था आपके यहाँ पे मिशन 392? ये दोस्तों आपके करंट में मैंने इसलिए बताया है क्योंकि इसका नाम जस्ट मेंशन हुआ है कल की डेट में, तो इसको थोड़ा सा डिटेल में पढ़ लेते हैं। मिशन 392 है क्या? यह 27 सितंबर 2022 को आपके शुरू हुआ था। कहाँ से शुरू हुआ था? तो यह बीकानेर की नोखा तहसील से शुरू हुआ था। बीकानेर की नोखा तहसील से शुरू हुआ था दोस्तों। इसके तहत क्या है, पूरे राज्य की 392, 392 जो तहसील है दोस्तों, आपके सात संभाग में 392 जो तहसील है उनमें दोस्तों कैंप लगेगा, शिविर लगेगा और उस शिविर में जो भी विशेष योग्यजन होंगे उनकी जो भी प्रॉब्लम होगी, जो भी समस्याएं होंगी और जो गवर्नमेंट उनको मतलब जो फैसिलिटीज जो गवर्नमेंट योजनाएं चला रही हैं उनकी तत्काल सुविधा देने के लिए ही यह कैंप लगाए जाएंगे। तहसील स्तर पर कैंप लगेंगे दोस्तों। कब शुरू हुआ था? 27 सितंबर 2022 को। कहाँ पे शुरू हुआ था? नोखा में शुरू हुआ था दोस्तों। कहाँ पे? नोखा में शुरू हुआ था। तो आप इतना याद रखिए। आगे बात करते हैं दोस्तों, एक बुक है जादूनामा। कल हमने एक बुक पढ़ी थी, क्या नाम था? EXAM वॉरियर। क्या नाम था? EXAM वॉरियर। उसके राइटर थे अपने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी। उसका विमोचन भी क्या कहाँ पे हुआ था? उसका विमोचन जो हुआ था राजभवन जयपुर में हुआ था दोस्तों, ठीक है। कहाँ पे? राजभवन जयपुर में हुआ था, कलराज मिश्र जी ने किया था। यह दूसरी बुक है जादूनामा। कौन सी? जादूनामा। यह दोस्तों अट्ठाईस अठारह जनवरी को इसका विमोचन हुआ है, महाराणा प्रताप ऑडिटोरियम में हुआ है। कहाँ पे? महाराणा प्रताप ऑडिटोरियम में। उसका हुआ था राजभवन जयपुर में, इसका महाराणा प्रताप ऑडिटोरियम में हुआ था, ठीक है। इसमें क्या है दोस्तों, यह आपके जो संगीतकार, नाम सुना होगा आपने, जावेद अख्तर, संगीतकार जावेद अख्तर पे लिखी हुई ये बुक है। ये जावेद अख्तर जी पे यह बुक लिखी हुई है दोस्तों, ठीक है। वही आपको पता ही होगा, वो जो ऐड करते हैं एक, कौन सा ऐड मुझे याद नहीं आ रहा यार, वो हड्डियों वाला जो ऑर्थो वाला करते हैं ना, डॉक्टर ऑर्थो वाला, वही है जावेद जी, ठीक है। तो इसके लेखक कौन है दोस्तों? इसके लेखक है अरविंद मंदलोई। कौन है? अरविंद मंदलोई। जावेद जी पे लिखी है और लेखक है इसके अरविंद, अरविंद मंदलोई दोस्तों। आगे चलते हैं, अगला बात करते हैं दोस्तों, ख्वाजा गरीब नवाज का कौन सा अठारहवां अठारह आठ सौ ग्यारहवां आठ सौ ग्यारहवां उर्स भरा जाएगा? कहाँ पे भरा जाएगा? अजमेर में भरा जाएगा। कब स्टार्ट हुआ ये? तो 18 जनवरी 2023 को। 18 जनवरी 2023 को क्या है, इसके अंदर फ्लैग, झंडा चढ़ाकर इसलिए स्टार्ट हुआ था दोस्तों, झंडा चढ़ाकर स्टार्ट हुआ था। झंडा कौन चढ़ाता है? अभी झंडा कौन चढ़ा रहे हैं? तो भीलवाड़ा के गोरी परिवार, भीलवाड़ा का कौन दोस्तों? गोरी परिवार ने झंडा चढ़ाकर इस उर्स की शुरुआत की थी दोस्तों। चलो इससे अजमेर से कुछ और फैक्ट, ये कहाँ पे? अजमेर में लगता है। ख्वाजा गरीब नवाज की दरगाह कहाँ पे है? अजमेर में है दोस्तों। इससे और फैक्ट भी कुछ याद कर लेते हैं। ख्वाजा गरीब नवाज किसको बोलते हैं? ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती जी को। कौन? ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती को। चिश्ती संप्रदाय के संस्थापक थे, ठीक है। इनके गुरु कौन थे? इनके गुरु कौन थे? ख्वाजा मुइनुद्दीन चिश्ती के गुरु जो थे वो थे आपके ख्वाजा हारून, ख्वाजा उस्मान हारूनी। कौन थे? उस्मान हारूनी। ख्वाजा उस्मान हारूनी इनके गुरु थे। और इनके चेले भी कुछ थे, निजामुद्दीन औलिया जी थे, अमीर खुसरो थे, ठीक है, और बख्तियार काकी भी थे, इनके चेले थे, ठीक है। तो ये इनके कुछ चेले थे, तो ये याद रखना है आपको, ठीक है, ओके। अगला नागौर के हमीदुद्दीन भी इन्हीं के चेले थे, इनके शिष्य थे। ठीक है दोस्तों, चलिए इसमें क्या होता है इस उर्स में दोस्तों, यह उर्स इसका जो सबसे फेमस डे होता है, सबसे प्रमुख दिन उर्स में ध्वज चढ़ा के शुरू हुआ 18 जनवरी को, और जो उर्स प्रोग्राम शुरू होगा 24 जनवरी से शुरू होगा और 29 जनवरी को इसकी उर्स छट्टी बोलते हैं उसको, उर्स छट्टी। छट्टी क्या होता है, जैसे अपने नहीं होते हैं हिंदू कैलेंडर के अंदर, हिंदू कैलेंडर के अंदर जो से एकम होता है ना, प्रथमा द्वितीया तृतीया, ठीक है, हिंदी मारवाड़ी में एकम बीस तीस ऐसे बोलते हैं ना, है ना। वैसे ही क्या होता है दोस्तों, इनके जो मुस्लिम कैलेंडर के हिसाब से, इस्लामिक कैलेंडर के हिसाब से हिजरी कैलेंडर होता है, इस्लामिक कैलेंडर जो होता है ना, हिजरी कैलेंडर होता है, उसके हिसाब से दोस्तों जो सातवां महीना होता है, सातवां महीना क्या होता है, रजब। रजब का जो छठा दिन होता है ना, उसको छठी बोलते हैं, उर्स छठी। उस दिन ये मेला, उस दिन ये प्रमुख दिन होता है इस उर्स का। ठीक है दोस्तों, ओके। और आपके यहाँ पे जो इनकी जो दरगाह है उसकी स्थापना किसने करवाई थी, इसका निर्माण किसने करवाया था, तो उसका निर्माण करवाया था अकबर ने निर्माण करवाया था और जहांगीर ने, आधा अकबर ने और आधा जहांगीर ने इसका निर्माण करवाया था दोस्तों। आपके अजमेर में और कौन कौन से प्रमुख मेले लगते हैं? अजमेर में दोस्तों आपके और कौन कौन से प्रमुख मेले लगते हैं, तो आपका एक तो लगता है पुष्कर जी का मेला। कौन सा लगता है? पुष्कर जी का मेला लगता है आपके, ठीक है। एक तेजा जी का मेला भी लगता है, ये इतना फेमस नहीं है पर ये फेमस है, पुष्कर जी वाला फेमस है दोस्तों। ये SUJAS में भी आया था तो याद रख लेना। कब लगता है ये? कार्तिक की एकादशी से लेके पूर्णिमा तक, कार्तिक की एकादशी से पूर्णिमा तक। इसमें पशु मेला भी लगता है, ठीक है, ओके। और कौन सा है आपका? ब्यावर का बादशाह का मेला, वो भी फेमस है। ब्यावर का बादशाह का मेला भी फेमस है। और एक और मेला लगता है कल्प वृक्ष का मेला, कल्प वृक्ष और ब्यावर का बादशाह का मेला दोस्तों। यह जो है इतने इसके फेमस मेले हैं अजमेर के दोस्तों, ठीक है। अजमेर में और क्या क्या फेमस है इसके दरगाह के अलावा दोस्तों, तो अजमेर में एक पंचकुंड है, वो भी फेमस है। अजमेर में एक आपका ढाई दिन का झोंपड़ा है, क्या है? ढाई दिन का झोंपड़ा, ठीक है। वहां पे क्या है दोस्तों आपके, वहां पे लगता है पंजाब साहब पीर का उर्स लगता है ढाई दिन के झोंपड़े में। वो ढाई दिन का उर्स होता है इसलिए उसको ढाई दिन का झोंपड़ा बोलते हैं। अदरवाइज ढाई दिन का झोंपड़ा क्या है? ढाई दिन का झोंपड़ा एक मस्जिद है, ऐसा मत कभी लोग, लोग सोचते हैं इसका ढाई दिन में निर्माण हो गया था इसलिए ढाई दिन का झोंपड़ा बोल देते हैं, नहीं ऐसा नहीं है। वहाँ पे एक ढाई दिन का उर्स लगता है इसलिए उसको ढाई दिन का झोंपड़ा बोलते हैं। और ढाई दिन के झोंपड़े को ही Rajasthan की पहली मस्जिद कहा जाता है। Rajasthan की पहली मस्जिद जो है वो आपका ढाई दिन का झोंपड़ा है। इसी झोंपड़े के अंदर आपका अट्ठारह खम सोलह खंभों का, माफ कीजिए, सोलह खंभों का महल है। आगे बात करते हैं आपके यहाँ पे द्वारिका प्रसाद अग्रवाल अवार्ड किसको मिला है? तो यह है जो है इसराद कालिम जी को मिला हुआ है। इसराद कालिम जी को मिला हुआ है। ये आपके गीतकार हैं। इन्होंने जो है वो बॉलीवुड में संगीत पे पीएचडी भी कर रखी है दोस्त, हिंदी संगीत में पीएचडी भी कर रखी है। और ये अवार्ड आपके कब शुरू हुआ था? 2016 में ये अवार्ड शुरू हुआ था दोस्तों। तो आप बस याद रखिए 2022-23 का जो द्वारका प्रसाद अग्रवाल अवार्ड है वो किसे मिला है? तो इरसा इसराद कामिल को, इसराद कामिल को दोस्तों। अगला आपका जयपुर एयरपोर्ट वैश्विक स्तर पर 10 सर्वश्रेष्ठ मध्यम वर्गीय हवाई अड्डों में शामिल किया है। सर्वश्रेष्ठ मध्यम वर्गीय हवाई अड्डों में शामिल हुआ है। कौन सा? आपका सांगानेर वाला एयरपोर्ट, जयपुर वाला। कौन सा स्थान मिला है? नाइन्थ स्थान मिला है। कौन सा स्थान मिला है? नाइन्थ स्थान मिला है दोस्तों। आपके जयपुर का एयरपोर्ट कब स्टार्ट हुआ था? 2005 में स्टार्ट हुआ था। आपके यहाँ पे Rajasthan में कितने एयरपोर्ट है? तो आपके यहाँ पे Rajasthan में जो सिविल एयरपोर्ट है वो सात एयरपोर्ट है दोस्तों। किशनगढ़ वाले का काम चल रहा है तो सातवां किशनगढ़ वाला है, ठीक है। और इंटरनेशनल एयरपोर्ट वो जो है वो आपका एक ही है, जयपुर वाला है। अभी आपके यहाँ पे दोस्तों यह पुराना करंट है बट फिर भी पढ़ लेते हैं कि आपके यहाँ पे क्या हुआ था। ऊंट उत्सव हुआ था। ऊंट उत्सव कहाँ पे हुआ था? तो ऊंट उत्सव दोस्तों आपके बीकानेर में हुआ था। कब हुआ था? तेरह से पंद्रह जनवरी में, तेरह से पंद्रह जनवरी के बीच में हुआ था, ठीक है दोस्तों। और कौन सा ऊंट उत्सव था? तो आपका ट्वेंटी नाइन्थ, कौन सा? उनतीसवां ऊंट उत्सव था दोस्तों। कौन सा? उनतीसवां ऊंट उत्सव था, ठीक है। और इसके अंदर दोस्तों मिस्टर बीकाणा कौन रहे थे? तो मिस्टर बीकाणा रहे थे इसके अंदर रविंद्र जोशी। कौन रहे थे? रविंद्र जोशी, याद रखिएगा। और मिस मरवण कौन रही थी? तो मिस मरवण रही थी कोमल सिद्ध। तो मिस्टर बीकाणा कौन थे? रविंद्र साहब। और मिस मरवन कौन थी? कोमल, ठीक है। तो ये आपका फैक्ट था। एक और दोस्तों दूसरा भी याद रख लीजिए आप, आपके यहाँ पे गोल्डन गोल्डन गर्ल अभी किसे बोला जाता है? तो गोल्डन गर्ल है लाची प्रजापत। कौन है? लाची प्रजापत, जयपुर की रहने वाली है दोस्तों। इन्होंने दो साल में ही मतलब डांस वांस सीख लिया था। यह क्या है, डांसर भी है, ठीक है। और इन्होंने अभी रिकॉर्ड भी बनाया है, 125 चरी को लेकर सर पे चरी डांस किया है इन्होंने।
ठीक है। और दोस्तों ये भवई नृत्य भी करती है और प्रधानमंत्री जी को भी मोद राखी भी इन्होंने बांधी है। और, और क्या है, इन्होंने एक बुक लिखी है सिट वाइल विद मी। क्या लिखी है? सिट वाइल विद मी। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट दोस्तों क्या है, इनकी बायोग्राफी जो है ना वो golden book of the earth में, golden book of the earth में इनकी बायोग्राफी जो है वो प्रकाशित हुई है। उस बुक में आपके टोटल जो है ना 101 लोगों की बायोग्राफी प्रकाशित होती है, जो मतलब अच्छे नेता होते हैं, अच्छे बिजनेसमैन होते हैं, उनकी बायोग्राफी इसमें होती है दोस्तों। और इनको यंगेस्ट ऑफ एक्सीलेंस अवार्ड भी मिला हुआ है। आप याद रखिए गोल्डन गर्ल लाची प्रजापत, लाची प्रजापत जयपुर की रहने वाली है। ठीक है दोस्तों, तो ये था आपका Rajasthan का आज का current affairs. मिलते हैं अभी थोड़ी देर में, अभी लेके आऊँगा मैं आप लोगों के लिए इंडिया का आज का current affairs. और आज से हम शुरू करेंगे इंडिया का current affairs भी पढ़ना। दोस्तों मैं आपका महीना जब पूरा हो जाएगा कंप्लीट तो कंपाइल करके जनवरी का current affairs पूरा, जो अभी हम डे वाइज पढ़ रहे हैं, मैं जनवरी का एक ही वीडियो के अंदर पूरा जनवरी का जो current affairs है वो कंपाइल करके लेके आऊँगा दोस्तों। Okay, thank you, keep watching, keep loving.